आज मैं बना रही हूँ बहुत ही टेस्टी और crispy कटलेट। जल्दी से रेसिपी देखते हैं।
Hello friends, welcome to Mamta kitchen fairy channel. तो आज की जो रेसिपी है इसको शुरू करते हैं।
यहाँ पे मैंने चार बॉयल आलू लिए हैं और एक कप बॉयल मटर लिए हैं। तो मटर को ऐसे मैश कर लेंगे पहले, इस तरीके से मैश कर लेना है। ये देखिए ऐसे मैश कर लेना है इसको। और अब हम जो आलू है उसको, जो बॉयल आलू है उसको भी मैश कर लेंगे। ये देखिए इसको ऐसे तोड़ के मैश कर लेना है। अब हमें इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इन सबको हमें मिक्स कर लेना है। धनिया डाल दिया है मैंने इसमें, एक चौथाई चम्मच चाट मसाला, नमक डाल दिया स्वाद के अनुसार, एक चौथाई एक चौथाई चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला, एक चौथाई चम्मच अमचूर पाउडर डाला है और लहसुन और अदरक का पेस्ट डाला है आधी चम्मच। इन सबको अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। तो देखिए चम्मच से इतने अच्छे से मिक्स नहीं हो पाया तो हाथ से इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अच्छे से इसको ऐसे दबाते हुए, ताकि जो अगर इसमें कोई बड़े टुकड़े बचे हैं आलू के वो भी अच्छे से मैश हो जाएं। तो ऐसे करके इसको ऐसे थोड़ा सा पंच से मार के और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए मिक्सचर तैयार है बिल्कुल। तो हाथों को तेल से ऐसे ग्रीस कर लेंगे और फिर ऐसे थोड़ा थोड़ा ऐसे मसाला लेके उसको पहले ऐसे राउंड राउंड गोल सी बॉल सी बना लेंगे। तो देखिए ऐसे बॉल से का शेप देना है इसको। अब इसको क्या करना है कि ऐसे दो हाथों के बीच में ऐसे हल्के से प्रेस करना है और साइड से ऐसे इसको ऐसे प्रेस करते हुए इसको टिक्की का शेप दे देना है इस तरीके से, ताकि जिसके क्रैक्स साइड में पड़े वो सब बंद हो जाएं। फिर से ऐसे एक बॉल बना लेंगे, उसको ऐसे प्रेस करेंगे और उसको ऐसे टिक्की का शेप देते जाएंगे। ये देखिए तो इस तरीके से सारी ये टिक्की है ना ये तैयार हो जाएंगे। अब क्या करना है कि ये मैंने रवा लिया है, यहाँ पे सूजी ली है, इस पर इसको ऐसे एक हल्की सी पतली सी कोटिंग देंगे। ऐसे इसको ऐसे डिप करके दोनों साइड से, ये देखिए ऐसे कर लेना है। अब इनको करते हैं फ्राई। तो ये मैंने एक तवे पे थोड़ा सा तेल रखा है, इसको ग्रीस कर लेंगे तवे को अच्छे से। अभी इनको हम बस शैलो फ्राई कर रहे हैं। तो ये देखिए ऐसे रखते जाएंगे। गैस को लो टू मीडियम फ्लेम पे रखें और जब ये दोनों साइड से जो सूजी है वो ब्राउन दिखने लग जाए ना, ब्राउन सी कोटिंग सी आ जाए, उतने में ये बन के तैयार हो जाते हैं। तो दोनों साइड से ऐसे इनको अलट पलटना है, अच्छे से पका लेना है।
तो देखिए बस इस तरीके से हो जाने चाहिए। हल्की सी ब्राउन कोटिंग आ गई है, मतलब इतना ही इनको पकाना है। अब इनको निकाल लेना है एक प्लेट में। बाकी Cutlets को भी आपको इसी तरीके से शैलो फ्राई कर लेना है। तो हमारे crispy Cutlets बनके तैयार हैं। चाय के साथ खाने में बहुत अच्छे लगते हैं, कभी-कभी ज़रूर खाना चाहिए बना के। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।